Hi friends, welcome back to the Amplifier Connection. और इस video में हम बात करने वाले हैं कि 3055 का बोर्ड होता है जो हमारा, उसको हम 2sc5200 में कन्वर्ट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, कितना सही है कितना गलत है, और कन्वर्ट करने के बाद कौन सा ट्रांसफार्मर यूज करना है। ठीक है, तो सारी बातें होंगी इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को फटाफट लाइक कर दो और जो नई व्यूअर हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ठीक है, तो जैसे कि मैंने एक पहले वीडियो बनाई थी, बहुत से दिन पहले बनाई थी, उसके अंदर मैंने जो सर्किट होता है हमारा 3055 का, उसको कन्वर्ट किया था 2sc5200 के अंदर, और उस पर 30-0-30 का 5 एम्पियर का ट्रांसफार्मर मैंने लगा के दिखाया था। और वो सर्किट एकदम से मस्त चल रहा है, अभी भी चल रहा है। लेकिन मैंने ये सर्किट बोर्ड भी कन्वर्ट किया 2sc5200 में और TTA 1943 के अंदर, लेकिन इस पर जब मैंने 30-0-30 लगाया तो इस बोर्ड की हालत बिल्कुल ही ख़राब हो गई, यानी कि इसके रजिस्टर होते हैं जो वो जल गए थे, मैंने दोबारा से डाले हैं इसके। ठीक है, तो देखो, अगर आप 3055 के बोर्ड को कन्वर्ट कर रहे हैं 2sc5200 के अंदर, तो आपको प्रॉपरली ये पता होना चाहिए कि आपका जो सर्किट बोर्ड है वो कितनी पावर झेल सकता है, यानी कि कितनी एम्पियर का ट्रांसफार्मर और कितनी वोल्ट का ट्रांसफार्मर उस पर लगा सकते हैं, आपको पता होना चाहिए सर्किट के बारे में। ठीक है, तो तभी आप उसको कन्वर्ट करें। अगर आप 3055 के बोर्ड को कन्वर्ट कर रहे हैं 2sc5200 के अंदर और ट्रांसफार्मर सेम लगा रहे हैं जो 3055 पे था, तो साउंड क्वालिटी इंक्रीज नहीं होगी भाई, क्योंकि जो साउंड क्वालिटी 3055 देगा वही साउंड क्वालिटी हमारे 2sc5200 देंगे, उतनी वोल्ट में और उतने एम्पियर में। ठीक है, अगर आपको साउंड क्वालिटी बढ़ानी है, बेस बढ़ानी है, तो आपको 2sc5200 लगाने हैं सर्किट में, और फिर उसके साथ साथ जो ट्रांसफार्मर की एम्पियर है, वोल्ट है, वो भी आपको बढ़ानी होगी। ठीक है, तो जैसे सर्किट में नॉर्मली हम जो 3055 का बोर्ड लेते हैं जिसके अंदर 3055 लगे होते हैं, उसके अंदर हम ज़्यादा से ज़्यादा 12-0-12 5 एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगाते हैं मोस्टली। लेकिन 2sc5200 के बाद अगर हम उसके अंदर 18-0-18, 20-0-20 या 24-0-24 लगाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छी साउंड क्वालिटी बनती जाएगी जितनी हम वोल्ट बढ़ाएंगे, एम्पियर बढ़ाएंगे। ठीक है, लेकिन 24 वोल्ट से ज़्यादा अगर आप यूज करेंगे 3055 के सर्किट बोर्ड पे, जो कि 3055 के लिए बना होता है, तो उसमें आपका बोर्ड डैमेज हो सकता है। ये एक रिस्क होगा अगर आप 24-0-24 से ज़्यादा का ट्रांसफार्मर आप 3055 के बोर्ड पे लगाएंगे तो। ठीक है, तो आपको अपना बोर्ड का हिसाब किताब देखना है कि कितनी वोल्ट तक वो झेल सकता है, तभी उसके अंदर ट्रांसफार्मर लगाना है। ठीक है, और आप इसको आसानी से चेंज कर सकते हैं। इसका एक ट्यूटोरियल मैं आपको बता दूंगा, इसकी एक वीडियो मैं स्पेशली बनाने वाला हूँ, ठीक है। और जो बोर्ड के अंदर चेंजेस होंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा उस वीडियो में कि जो इसके रजिस्टर जल रहे हैं वो कितनी क्वार्टर वोट में लगाने हैं, हाफ वोट में लगाने हैं या फिर 1 वोट में लगाने हैं, वो सारी बातें होंगी उस वीडियो में। और अगर आप जैसे 24-0-24 का यूज़ कर रहे हैं ट्रांसफार्मर का, 18-0-18 20-0-20 का यूज़ कर रहे हैं, तो प्लीज़ आप इसके साथ साथ कैपेसिटर भी चेंज कर लें। जैसे 35 वोल्ट लगा है इसके अंदर, 3055 के अंदर 35 वोल्ट लगा रहता है, तो प्लीज़ आप इसको 50 वोल्ट से ज़्यादा कर सकते हैं। 50 वोल्ट तो होना ही चाहिए, ठीक है। 50 वोल्ट 4700 UF का लगा सकते हैं आप, ठीक है। तो ये थोड़ी सी बातें हैं जो मैंने आपको बताई इस वीडियो में। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। और जो फुल ट्यूटोरियल है इसको कन्वर्ट करने का 3055 को 2sc5200 में, तो वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।